तू क्या मिटाएगा उस भगवे को जिसका ऐलान खुद आसमान करता है? दिन में दो बार, सूरज उगने से पहले और सूरज ढलने के बाद।
नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। और मैं अनिमेश पांडे आपको अवगत कराऊँगा कि कैसे Ajay Devgn के वर्षों के प्रयास को आखिरकार उनका उचित सम्मान मिला है। इससे पूर्व यदि आपको हमारे विचार पसंद आते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अविलंब आरंभ करते हैं। हाल ही में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा हुई, जो वर्ष 2020 से 2021 के सत्र के लिए थी। इस बार ओटीटी और सिनेमा में प्रदर्शित फिल्मों के बीच काफी तगड़ा कंपटीशन था, जिसमें तमिल फिल्म सूरराई पोट्रू ने विजय प्राप्त करते हुए पाँच पुरस्कार बटोरे, जो प्रसिद्ध एयरलाइन सेवा एयर डेक्कन की स्थापना पर आधारित थी और जिसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, सर्वश्रेष्ठ पार्श्व संगीत इत्यादि के पुरस्कार शामिल थे।
ये भी ठीक है।
परंतु यही अकेले नहीं थे जिन्होंने लाइमलाइट बटोरी। चर्चित निर्देशक ओम राउत की तान्हाजी द अनसंग वॉरियर को एक नहीं तीन राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुए, जिसमें से एक पुरस्कार स्वयं Ajay Devgn को भी प्राप्त हुआ। Ajay Devgn को यह पुरस्कार संयुक्त रूप से सर्वश्रेष्ठ अभिनय के लिए भी प्राप्त हुआ, जो उन्होंने इस फिल्म में मुख्य भूमिका यानी सूबेदार तानाजी मालुसरे के भूमिका के लिए मिला। इस फिल्म के लिए Ajay Devgn ने काफी समय लगाया और दिन रात एक कर दिया था। वीर सूबेदार तानाजी मालुसरे की भूमिका और उनके बलिदान को सामने लाने के लिए उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा और इसके लिए उन्हें न केवल अनेकों कठिनाइयां झेलनी पड़ी थी, अपितु वामपंथियों और लिबरल इकोसिस्टम के उलाहने भी झेलने पड़े थे। उदाहरण के लिए द क्विंट ने तो कुछ इस तरह से विष उगला था। तानाजी के ट्रेलर की तुलना पानीपत के ट्रेलर से करते हुए 2019 में उस समय लेखिका ने यह ध्यान देने का प्रयास करा था, फिल्में अक्सर अपने समय की राजनीति का आईना होती है। नेहरू के जमाने में फिल्मों का झुकाव समाजवाद की ओर था, मसलन दो बीघा जमीन और जिस देश में गंगा बहती है। फिलहाल नरेंद्र मोदी की अगुवाई में भाजपा का राज है। इस दौरान उग्र राष्ट्रवाद देखने वाली फिल्मों का बोलबाला है। आतंकवादी रोधी, उरी द सर्जिकल स्ट्राइक और बेबी एक देश के रूप में भारत का महिमा मंडन करने वाली फिल्मों का उदाहरण है। इनमें भी महत्वपूर्ण है कि वो ऐतिहासिक फिल्में और खासकर मध्यकालीन जमाने का इतिहास बताने वाली फिल्में जिनमें हिंदू राष्ट्रवाद को प्रोत्साहित किया जाता है, उन्हीं को बढ़ावा देती है। ये बात संजय लीला भंसाली की पद्मावत और बाजीराव मस्तानी से साफ है। इसी कड़ी में ताजा उदाहरण है आने वाली फिल्में पानीपत द ग्रेट बिट्रेयल और तानाजी द अनसंग हीरो।
ए उठा ले रे देवा उठा ले रे बाबा।
ये तो कुछ भी नहीं है।
जब तानाजी प्रदर्शित हुई तो द क्विंट की कुंठा कुछ अलग लेवल पे निकली, जिसे देखकर आप भी सोचोगे आखिर इतनी नफरत आती कहां से है। यकीन ना हो तो इस लेख की पंक्तियों को पढ़िए, जिसमें लिखा है, तानाजी में द सर्जिकल स्ट्राइक से लेकर भगवा पावर तक सब कुछ दिखा। मालूम पड़ता है कि फिल्म निर्माता ने जानबूझकर सर्जिकल स्ट्राइक का नैरेटिव इस्तेमाल किया है ताकि मराठा और मुगलों के बीच जंग को भारत पाकिस्तान तनाव से जोड़ा जा सके। साफ है कि यह नैरेटिव हिंदू बनाम मुस्लिम पर आधारित है। 1670 में हुई कोंढाना की लड़ाई पर आधारित फिल्म निश्चित रूप से धार्मिक आधार पर हुई लड़ाई दिखलाती है। उस जंग के मुख्य किरदार थे छत्रपति शिवाजी के कोली जाति के एक सेनापति तानाजी मालुसरे और मुगल साम्राज्य से दो दो हाथ करने वाले राजपूत सेनापति उदय भान सिंह राठौड़। उस जंग में कहीं हिंदू मुस्लिम का एंगल नहीं था, लेकिन फिल्म निर्माता ने जानबूझकर उस जंग को अच्छे और बुरे, हिंदू बनाम मुसलमान और भारतीय राष्ट्रवाद की विदेशी शासन से लड़ाई के रूप में प्रस्तुत किया। तानाजी की भूमिका में है Ajay Devgn, जबकि उदय भान की भूमिका में सैफ अली खान। फिल्म का राष्ट्रवादी झुकाव पोस्टर में ही साफ है, जिसमें Ajay Devgn को तिलक लगाए हुए और दाढ़ी के साथ सैफ अली खान को मुस्लिम किरदार के रूप में दिखाया गया है, जिसके चेहरे पर कोई धार्मिक निशान है ही नहीं, जबकि सच्चाई यह है कि दोनों हिंदू थे। द क्विंट ने आगे लिखा है, पोस्टर और पूरे ट्रेलर में मराठा पहचान पीले और भगवा रंग की है, जबकि मुगलों को भयानक दिखलाया गया है। मराठा सेना सफेद या भगवा कपड़ों में है, जबकि मुगल काले या हरे कपड़ों में। साफ है कि फिल्म की थीम अच्छा बनाम बुरा और हिंदू बनाम मुसलमान है। भाई सच में ऐसे ही लोगों के लिए बाबू भैया कहते होंगे।
साले का खोपड़ी तोड़ खोपड़ी तोड़ साले का।
Ajay Devgn को अपनी प्रतिबद्धता सिद्ध करने की आवश्यकता ऐसे लोगों के लिए तो बिल्कुल नहीं है, जिसने सरदार भगत सिंह जैसे व्यक्ति को सिल्वर स्क्रीन पर निष्कपट रूप में आत्मसात कर 20 वर्ष पूर्व ही राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ हो, उन्हें एक बार फिर ऐसे ही निष्कपट परफॉर्मेंस के लिए पुनः भारत ने उचित सम्मान दिया है। वैसे सुनने में आ रहा है कि महोदय आचार्य चाणक्य को भी सिल्वर स्क्रीन पर आत्मसात करना चाहते हैं। अगर ये सत्य में परिवर्तित हुआ तो?
अरे मैया धोखा देख लियो।